हेलो बच्चों, देखिए अभी हम लोग क्लास ग्यारह Economics में मॉडल पेपर में पूछे गए most very very important MCQ question answer को पढ़ेंगे, जो आपके झारखंड बोर्ड परीक्षा क्लास ग्यारह 2023 के लिए वरदान साबित होगी। तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और अभी हम लोग क्लास ग्यारह Economics में most very very important viral objective question answer को Economics में पढ़ते हैं। देखिए सवाल नंबर एक से क्वेश्चन नंबर एक, भारत में प्रत्येक कितने वर्ष में जनगणना की जाती है? दस वर्ष में, दस साल में एक बार, याद रखिएगा, ठीक है। भारत में प्रत्येक दस साल में, दस वर्ष में एक बार जनगणना होती है। एक का सही उत्तर सी होगा, एक का सी। आगे देखिए सवाल नंबर दो, माध्यिका आंकड़ों को कितने बराबर भागों में बांटता है? दो बराबर भागों में, दो बराबर, ठीक है। माध्यिका आंकड़ों को दो बराबर भागों में बांटता है, यानी माध्यिका क्या होता है? किसी दिए गए आंकड़ों को एक निश्चित क्रम में सजाने के बाद ठीक बीच में उपस्थित मूल्य को माध्यिका कहते हैं, ठीक है। माध्यिका आंकड़ों को दो बराबर भागों में बांटता है, यानी आधा बाएं आधा दाएं, ठीक बीच में स्थित मूल्य को माध्यिका कहते हैं, जो आंकड़ों को दो बराबर भागों में बांटता है। दो का सही उत्तर ए होगा, दो का ए। आगे देखिए सवाल नंबर तीन, वह व्यक्ति जो आंकड़ा संग्रह करता है उसे कहते हैं गणनाकार। वह व्यक्ति जो आंकड़ा एकत्रित करता है, जमा करता है, इकट्ठा करता है, संग्रह करता है, उसे गणनाकार कहते हैं। गणनाकार मतलब अनुसंधानकर्ता। तीन का सही उत्तर बी होगा, तीन का बी। आगे देखिए सवाल नंबर चार, वर्ग अंतराल सत्तर से अस्सी का मध्य बिंदु ज्ञात करें। क्या बोला? वर्ग अंतराल सत्तर से अस्सी का मध्य बिंदु ज्ञात करें। देखिए मध्य बिंदु निकालने का सूत्र होता है कि किसी दिए गए वर्ग अंतराल के दोनों सीमाओं को जोड़कर दो से भाग देना, ठीक है। यानी किसी दिए गए वर्ग अंतराल के दोनों सीमाओं मतलब निम्न सीमा और उच्च सीमा दोनों को जोड़कर दो से भाग देना, यानी निम्न और उच्च सीमा का औसत निकालना, औसत L one plus L two बटा दो, ठीक है। मध्य बिंदु मिड पॉइंट एम बराबर सूत्र होता है निम्न सीमा L1 और उच्च सीमा L2 दोनों का जोड़ बटा दो, यानी दोनों का औसत, मतलब 70 से 80 का मध्य बिंदु हो जाएगा, मिड पॉइंट एम हो जाएगा, 70 प्लस 80 बटा दो यानी 150 बटा दो मतलब 75। ठीक है, वर्ग अंतराल 70 से 80 का मध्य बिंदु होगा 75, चार का बी। आगे देखिए सवाल नंबर पाँच, किसी अनुसंधान के लिए मूल रूप से संकलित आंकड़ों को कहते हैं। क्या बोला? किसी अनुसंधान के लिए मूल रूप से संकलित मतलब जमा सम्मकों मतलब आंकड़ों को कहते हैं प्राथमिक आंकड़ा, प्राइमरी डाटा। पाँच का सही उत्तर ए होगा, फाइव का ए। आगे देखिए सवाल नंबर छः, निम्न आंकड़ों से विस्तार गुणांक ज्ञात करें। निम्न आंकड़ों से विस्तार गुणांक कोफिशिएंट ऑफ रेंज ज्ञात करें। आंकड़ा क्या क्या है? चौबीस, तीस, चौसठ, पचास, चौंतीस और बहत्तर। देखिए विस्तार गुणांक निकालने के लिए अधिकतम मूल्य माइनस न्यूनतम मूल्य बटा अधिकतम मूल्य प्लस न्यूनतम मूल्य करना पड़ता है, यानी विस्तार गुणांक coefficient of range C R बराबर एल माइनस एस बटा एल प्लस एस, जहां एल लार्जेस्ट मूल्य अधिकतम मूल्य है और एस स्मॉलेस्ट मूल्य न्यूनतम मूल्य है। तो दिया गया आंकड़ा में अधिकतम मूल्य बड़ा मूल्य होगा बहत्तर और न्यूनतम मूल्य छोटा मूल्य होगा चौबीस। तो फॉर्मूला में सेटिंग करेंगे एल माइनस एस बटा एल प्लस एस, यानी एल लार्जेस्ट मूल्य बहत्तर और एस स्मॉलेस्ट मूल्य चौबीस, तो हो जाएगा बहत्तर माइनस चौबीस बटा बहत्तर प्लस चौबीस, यानी अड़तालीस बटा छियानवे, फोर्टी एट बटा नाइन्टी सिक्स, यानी जीरो पॉइंट फाइव। छः का सही उत्तर डी होगा, छः का डी जीरो पॉइंट फाइव। आगे देखिए सवाल नंबर सेवन, समांतर माध्य का सूत्र है सिग्मा एक्स बटा एन। समांतर माध्य अर्थमेटिक मीन, समांतर माध्य एक्स बार का सूत्र होता है सभी प्रेक्षणों का जोड़ बटे प्रेक्षणों की संख्या, यानी सिग्मा एक्स बटा एन। सात का सी। आगे देखिए सवाल नंबर एट, आठ नंबर को पढ़िए। इनमें से कौन केंद्रीय प्रवृत्ति का माप है? इनमें से कौन केंद्रीय प्रवृत्ति का माप है? देखिए केंद्रीय प्रवृत्ति के तीन माप होते हैं, समांतर माध्य, माध्यिका और बहुलक। तो यहाँ पर ऑप्शन बी बहुलक केंद्रीय प्रवृत्ति का एक माप है। आठ का सही उत्तर बी होगा, बहुलक। आगे देखिए सवाल नंबर नाइन, नौ नंबर क्वेश्चन पढ़िए नाइन। सांख्यिकी के पिता किसे कहते हैं? फादर ऑफ स्टैटिस्टिक्स, सांख्यिकी का पिता किसे कहा जाता है? गॉटफ्रायड अकेनवाल को, गॉटफ्रायड अकेनवाल को। नाइन का बी।
आगे देखिए सवाल नंबर दस, दो चरों के बीच पारस्परिक संबंध को प्रकट करने वाले चित्र को कहते हैं विक्षेप चित्र। विक्षेप चित्र दस का बी। आगे देखिए सवाल नंबर ग्यारह, किसी ग्राफ पेपर में कितने चरण होते हैं? किसी ग्राफ पेपर में चार पार्ट, चार चरण होते हैं, चार चरण। First quadrant, second quadrant, third quadrant, fourth quadrant. यानी किसी ग्राफ पेपर में चार पार्ट होते हैं, चार चरण होते हैं, चार चरण। ग्यारह का डी, इलेवन का डी। आगे देखिए सवाल नंबर बारह, उपभोक्ता मूल्य निर्देशांक यानी सूचकांक निर्माण करने का सूत्र है ऑप्शन ए, बारह का ए होगा, option A. Sigma P one into Q zero बटा sigma P zero Q zero into hundred, बारह का ए। आगे देखिए सवाल नंबर तेरह, थर्टीन, श्रेणी का एन बटा फोरवा पद है। किसी श्रेणी का एन बटा फोरवा पद कहलाता है प्रथम चतुर्थक, ठीक है, प्रथम चतुर्थक यानी फर्स्ट, तेरह का ए होगा। आगे देखिए चौदह, फोर्टीन, समग्र के एक छोटे से भाग को क्या कहते हैं? समग्र के एक छोटे से भाग को क्या कहते हैं? निर्दश यानी प्रतिदर्श, मतलब सैंपल। क्या होगा? सैंपल। फोर्टीन का बी, चौदह का बी। आगे देखिए सवाल नंबर पंद्रह, निम्न में से कौन सा चर खंडित है? इनमें से कौन सा ऑप्शन सबसे अलग है? देखिए वजन और ऊंचाई वह छात्रों का विशेषता होता है, लेकिन छात्रों की संख्या इनमें से अलग है, ठीक है, वह छात्रों का संख्या नंबर ऑफ स्टूडेंट है। पंद्रह का सही उत्तर सी होगा, ठीक है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन कहता है इनमें से कौन सा चर खंडित है, माना अलग है। तो वजन और ऊंचाई दोनों छात्रों का विशेषता है, लेकिन छात्रों की संख्या अलग है। पंद्रह का सी। आगे देखिए सवाल नंबर सोलह, किस अर्थशास्त्री ने कल्याण संबंधी परिभाषा प्रस्तुत किया था? अल्फ्रेड मार्शल ने। अल्फ्रेड मार्शल ने अर्थशास्त्र का कल्याण संबंधी परिभाषा स्पष्ट किया था कि अर्थशास्त्र मानव कल्याण के विज्ञान है। और एडम स्मिथ ने धन संबंधी विचार को दिया था तथा प्रोफेसर रॉबिन्स ने दुर्लभता संबंधी विचार को दिया था, ठीक है। और रेगनार फ्रिश ने अर्थशास्त्र को दो भागों में माइक्रो एवं मैक्रो, व्यष्टि एवं समष्टि के रूप में डिवाइड किया था, बांटा था। आगे देखिए सवाल नंबर सत्रह, सेवनटीन, तथ्यों को उनकी समानता एवं विशेषताओं के आधार पर क्रमबद्ध करने की क्रिया है वर्गीकरण, ठीक है। आंकड़ों को, तथ्यों को उनकी समानता एवं विशेषताओं के आधार पर क्रमबद्ध करने की प्रक्रिया, बांटने की प्रक्रिया वर्गीकरण कहलाती है। सत्रह का सी।
आगे देखिए सवाल नंबर अठारह, एटीन, एक श्रेष्ठ प्रश्नावली के गुण है। एक श्रेष्ठ प्रश्नावली गुड एक्सरसाइज का गुण है सरलता, प्रश्नों का उचित क्रम, प्रश्नों की सीमित संख्या, इनमें सभी होगा। अठारह का डी, इनमें सभी। आगे देखिए सवाल नंबर उन्नीस, नाइनटीन को पढ़िए, उन्नीस नंबर। किस अर्थशास्त्री के अनुसार अपकिरण पदों के विचरण का माप है? बाउले, ठीक है, प्रोफेसर बाउले, याद रखिएगा। प्रोफेसर बाउले यानी ऑप्शन बी, नाइनटीन का बी, उन्नीस का बी के अनुसार अपकिरण पदों के विचरण का माप है, उन्नीस का बी, बाउले। आगे देखिए सवाल नंबर बीस, ट्वेंटी, निम्नलिखित आंकड़ों से समांतर माध्य ज्ञात करें। निम्नलिखित दिए गए आंकड़ों की तालिका से समांतर माध्य निकालना है, अर्थमेटिक मीन एक्स बार निकालना है। तो आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा, आंसर आएगा अठारह, बीस का सी अठारह। आगे देखिए इक्कीस, ट्वेंटी वन, जब निचली और ऊपरी दोनों सीमाओं पर विचार करते हैं तो ऐसे वर्ग कहलाते हैं समावेशी। ट्वेंटी वन का बी समावेशी, याद रखिएगा। जब निम्न और उच्च दोनों सीमाओं को लेते हैं, निचली और ऊपरी दोनों सीमाओं पर विचार करते हैं तो ऐसे वर्ग कहलाते हैं समावेशी। इक्कीस का बी। आगे देखिए बाईस, ट्वेंटी टू, यदि बहुलक जेड बराबर सोलह और समांतर माध्य एक्स बार इक्वल टू बीस है तो माध्यिका ज्ञात करें। देखिए बहुलक जेड दिया है सोलह और समांतर माध्य एक्स बार दिया है बीस, तो आपको माध्यिका एम निकालना है, मीडियन। तो सूत्र होता है, फॉर्मूला होता है, संबंध होता है, बहुलक बराबर थ्री माध्यिका माइनस टू माध्य। बहुलक दिया है सोलह और समांतर माध्य दिया है बीस, दोनों का वैल्यू को पुट कीजिए तो होगा सोलह बराबर थ्री एम माइनस दो गुना बीस, यानी सोलह प्लस चालीस बराबर थ्री एम, यानी छप्पन बटा तीन बराबर एम, यानी एम बराबर अठारह पॉइंट छः, एटीन पॉइंट सिक्स, बाईस का ए। आगे देखिए तेईस, ट्वेंटी थ्री, निर्देशांक के प्रकार हैं उपभोक्ता मूल्य निर्देशांक, थोक मूल्य निर्देशांक, औद्योगिक उत्पादन निर्देशांक, इनमें सभी होगा। तेईस का डी, इनमें सभी। आगे देखिए चौबीस, वह ग्राफ जो संचयी आवृत्ति वितरण को दर्शाता है कहलाता है तोरण चित्र, ओजाइव वक्र, ओजाइव वक्र तोरण चित्र, चौबीस का ए। आगे देखिए पच्चीस, ट्वेंटी फाइव, भारतीय सांख्यिकी संस्थान कहाँ स्थापित है? कोलकाता में। भारतीय सांख्यिकी संस्थान कहाँ स्थापित है? कोलकाता में। पच्चीस का डी, पच्चीस का सही उत्तर डी, कोलकाता में। तो चलिए अभी तक हम लोग क्लास ग्यारह Economics का फर्स्ट पार्ट का ऑब्जेक्टिव पढ़े, अब पढ़ेंगे सेक्शन बी सेकेंड पार्ट का ऑब्जेक्टिव।
देखिए सवाल नंबर 26 26 से इनमें से नगद फसल कौन है? इनमें से नकदी फसल कौन है? देखिए, नकदी फसल उसे कहते हैं जिसका भंडारण नहीं होता है, यानी फसल उगाने के बाद उसका भंडारण नहीं कर सकते हैं, उसको तुरंत बेचना होगा। तो कपास, तंबाकू, गन्ना, कच्चा फल, कच्चा सब्जी, ये सभी नकदी फसल कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पर धान और गेहूं का भंडारण कर सकते हैं, लेकिन कपास, गन्ना, ठीक है, उसके बाद तंबाकू, कच्चा फल, कच्चा सब्जी, ये सभी नकदी फसल कहलाता है जिसका भंडारण नहीं कर सकते हैं। 26 का सी। आगे देखिए 27 27 विश्व बैंक को किस अन्य नाम से जाना जाता है? आईबीआरडी। विश्व बैंक, वर्ल्ड बैंक को आईबीआरडी के नाम से भी जानते हैं, जिसका स्थापना 1944 में हुआ था। 1944 में, 1944 में वर्ल्ड बैंक का स्थापना हुआ था। आईबीआरडी का फुल फॉर्म होता है International Bank for Reconstruction and Development. 27 का डी। आगे देखिए 28, सरकार द्वारा सार्वजनिक क्षेत्र के समता हिस्सों को निजी क्षेत्र के हाथों बेचना कहलाता है। बी निवेश, बी निवेश, डिसइन्वेस्टमेंट, डिसइन्वेस्टमेंट यानी जब सरकार द्वारा सार्वजनिक क्षेत्र के समता हिस्सों को निजी कंपनी, निजी पूंजीपतियों, उद्योगपतियों के हाथों बेचा जाता है तो उसे विनिवेश कहते हैं। जैसे आज के तारीख में एयर इंडिया एयरलाइंस इंडिगो के पास है भारत में, और टेलीकॉम कंपनियां जैसे जियो, एयरटेल, वोडाफोन, बीएसएनएल, ठीक है, आपका रिलायंस, सब प्राइवेट कंपनी को बेच दिया गया है। अब रेलवे भी प्राइवेटेशन हो रहा है, तो इसको बोलेंगे विनिवेश, ठीक है। सरकार का सार्वजनिक संपत्ति को निजी कंपनी के हाथ में सौंपना विनिवेश, डिसइन्वेस्टमेंट कहलाता है। 28 का बी। आगे देखिए उनतीस, ट्वेंटी नाइन, मानव पूंजी निर्माण में बाधा है। मानव पूंजी निर्माण में बाधा है। बढ़ती जनसंख्या, ब्रेन ड्रेन, शिक्षा का निम्न स्तर, इनमें सभी। 29 का डी। आगे देखिए 30, ऊर्जा के पारंपरिक स्रोत हैं। ऊर्जा के पारंपरिक स्रोत हैं वाणिज्यिक स्रोत, गैर वाणिज्यिक स्रोत, दोनों, ठीक है। 30 का सही उत्तर सी होगा। ऊर्जा के पारंपरिक स्रोत हैं वाणिज्यिक और गैर वाणिज्यिक स्रोत दोनों, ठीक है। 30 का सी। आगे देखिए इकतीस, थर्टी वन, सरकार द्वारा जो टैक्स व्यक्तियों का आय पर लगाई जाती है उसे कहते हैं प्रत्यक्ष कर, डायरेक्ट टैक्स। देखिए सरकार द्वारा जो कर, जो टैक्स व्यक्तियों का इनकम पे, आय पे लगाया जाता है उसको बोलेंगे डायरेक्ट टैक्स, प्रत्यक्ष कर, क्योंकि इस टैक्स को दूसरा किसी व्यक्ति पर टाल नहीं सकते हैं, छोड़ नहीं सकते हैं। देखिए, हम कोई वस्तु खरीदे हैं तो उस वस्तु का टैक्स हम देंगे, लेकिन ज़रूरी नहीं कि हम ही देंगे, हम उसको कोई दूसरा तीसरा व्यक्ति को बेच दिए तो अब वो टैक्स देगा, जिसको बोलेंगे अप्रत्यक्ष कर, इनडायरेक्ट टैक्स, मतलब उसको हम दूसरे व्यक्ति पे छोड़ दिए, दूसरे पे ट्रांसफर कर दिए, ठीक है, उसको बोलेंगे इनडायरेक्ट टैक्स, अप्रत्यक्ष कर, जो वस्तुओं सेवाओं पर लगता है जीएसटी। लेकिन किसी का जब इनकम पे टैक्स लगेगा तो उसी व्यक्ति को चुकाना पड़ेगा, वो किसी दूसरा तीसरा व्यक्ति पर टाल नहीं सकता है, छोड़ नहीं सकता है, ट्रांसफर नहीं कर सकता है, जिसको बोलेंगे डायरेक्ट टैक्स, प्रत्यक्ष कर। इकतीस का ए। आगे देखिए बत्तीस, थर्टी टू, निम्न में से कौन सा उद्योग लघु एवं कुटीर उद्योग के अंतर्गत आता है? हस्तकरघा, यानी हाथ वाला काम, ठीक है, जो अधिकतर गांवों में होता है। गांवों में लघु एवं कुटीर उद्योग अधिक चलता है। हस्तकरघा यानी हैंडक्राफ्ट्स काम, ठीक है, हाथ वाला काम। बत्तीस का डी। आगे देखिए तैंतीस, थर्टी थ्री, गरीबी रेखा का संबंध है निरपेक्ष निर्धनता से। गरीबी रेखा का संबंध है निरपेक्ष निर्धनता से, तैंतीस का बी। आगे देखिए चौंतीस, थर्टी फोर, कृषि साख के गैर संस्थागत स्रोत हैं। कृषि साख मतलब किसान के लिए ऋण, ठीक है, खेती के लिए ऋण का गैर संस्थागत स्रोत है, मतलब वो कोई संस्थागत स्रोत नहीं है। महाजन, जिसको हम लोग साहूकार जमींदार कहते हैं, चौंतीस का डी, महाजन गैर संस्थागत स्रोत है। बाकी नाबार्ड, व्यावसायिक बैंक, क्षेत्र बैंक, ये सभी संस्थागत स्रोत है, लेकिन महाजन, साहूकार, जमींदार ये गैर संस्थागत स्रोत है, चौंतीस का डी। आगे देखिए पैंतीस, थर्टी फाइव, पैंतीस, आधारिक संरचना के दो प्रकार कौन सा है? आधारिक संरचना का दो प्रकार होता है, सामाजिक एवं आर्थिक विकास। सामाजिक एवं आर्थिक विकास, पैंतीस का डी, थर्टी फाइव का डी। आगे देखिए छत्तीस, थर्टी सिक्स, सीएफसी का पूर्ण रूप क्या है? सीएफसी का फुल फॉर्म क्या है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, छत्तीस का सी, थर्टी सिक्स का सी। आगे देखिए सैंतीस, थर्टी सेवन, बारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि है 2012 से 17। बारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि है 12 से 17, ए नंबर सैंतीस का ए। आगे देखिए अड़तीस, कृषि साख के साधन है, मतलब किसान को ऋण मिलता है उसका साधन है, किसान के लिए ऋण का साधन है भूस्वामी यानी जमींदार मतलब महाजन, व्यावसायिक बैंक, ग्रामीण बैंक, इनमें सभी अड़तीस का डी होगा।
आगे देखिए उनचालीस, थर्टी नाइन, निर्धनता रेखा से नीचे रहने वाले लोगों का अनुपात इनमें से किस देश में अधिक है? भारत में, चीन में, रूस में, यूएसए में। तो भारत में होगा, ठीक है। निर्धनता रेखा से नीचे यानी गरीब लोग रहने वाले लोगों का अनुपात इनमें से किस देश में ज्यादा है? भारत, चीन, रूस, यूएसए में। तो आंसर होगा भारत में, उनचालीस का ए। आगे देखिए चालीस, फोर्टी, नवरत्न क्या है? नवरत्न क्या है? भारत का सुपरफास्ट नौ कंपनियां जो भारत सरकार के सार्वजनिक क्षेत्र में काम करती है, ठीक है। नवरत्न क्या है? भारत के नौ सार्वजनिक उपकरण है जो भारत सरकार को बहुत ज़्यादा हेल्प करती है भारत के विकास के लिए, ठीक है। इसमें तेल कंपनियां हैं, कोयला कंपनियां हैं, ठीक है। उसके बाद प्राकृतिक गैस कंपनियां हैं, उसके बाद आपका टेलीकॉम कंपनियां हैं, ठीक है। ये सभी कंपनियां नौ ठो है जिसका नाम दिया गया नवरत्न सार्वजनिक उपक्रम। चालीस का बी। आगे देखिए इकचालीस, फोर्टी वन, एक ऐसी स्थिति जिसमें श्रमिक वर्तमान मजदूरी दर पर काम करने को तैयार है परंतु उसे काम नहीं मिलता है, अनैच्छिक बेरोजगारी, ठीक है। अनैच्छिक बेरोजगारी, काम करने के लिए तैयार है, मतलब काम करने का मन है परंतु काम नहीं मिल रहा है, तो उसको बोलेंगे अनैच्छिक बेरोजगारी, यानी ना चाहते हुए बेरोजगार है, ना चाहते हुए मजबूरी में। 41 का ए। आगे देखिए 42, बयालीस, चिपको आंदोलन का उद्देश्य किस वन का संरक्षण था? चिपको आंदोलन का उद्देश्य किस वन का संरक्षण था? तो चिपको आंदोलन का शुरुआत कहां से हुआ, कैसे हुआ? देखिए हिमालय की चोटी के नीचे, हिमालय पर्वत की चोटी के नीचे उत्तराखंड राज्य के खेजरी पंचायत के रैनी गांव के सुंदरलाल बहुगुणा के नेतृत्व में महिलाओं द्वारा वनों का संरक्षण के लिए बिचौलियों को, दलालों को पेड़ों को काटने से रोकना, पेड़ों से चिपक जाना चिपको आंदोलन कहलाता है। यानी उत्तराखंड राज्य के हिमालय की चोटी के नीचे, ठीक है, उत्तराखंड राज्य के खेजरी पंचायत के रैनी गांव में सुंदरलाल बहुगुणा के नेतृत्व में महिलाओं द्वारा, ठीक है, वृक्षों को काटने से रोकना, वृक्षों के संरक्षण के लिए उनको पकड़कर चिपक जाना, दलालों का विरोध करना काटने से, उसको बोलेंगे चिपको आंदोलन, ठीक है। बयालीस का सही उत्तर डी होगा, बयालीस का डी। आगे देखिए तैंतालीस, फोर्टी थ्री, किसी देश के आयात एवं निर्यात के अंतर को कहते हैं व्यापार संतुलन। किसी देश के आयात एवं निर्यात के अंतर को कहते हैं व्यापार संतुलन, तैंतालीस का ए। आगे देखिए चौवालीस, फोर्टी फोर, नरेगा में कितने दिनों के रोजगार प्रावधान है? 100 दिनों तक, ठीक है। नरेगा में कितने दिनों का रोजगार प्रावधान है? 100 दिनों का, चौवालीस का ए।
आगे देखिए पैंतालीस, फोर्टी फाइव, वनोन्मूलन का परिणाम है। वनोन्मूलन मतलब अधिकतर पेड़ कटाई का क्या दुष्परिणाम है? वायु प्रदूषण बढ़ेगा, जैव विविधता का क्षरण होगा, ह्रास होगा, भूमि अवनति मतलब जमीन कटेगा, मृदा अपरदन होगा, इनमें सभी 45 का डी। आगे देखिए छियालीस, फोर्टी सिक्स, मानव पूंजी में शामिल है श्रमिक और उद्यमी दोनों, ठीक है, लेबर और इंटरप्रेन्योर दोनों, श्रमिक और उद्यमी दोनों, छियालीस का ए, फोर्टी सिक्स का ए। आगे देखिए सैतालीस, फोर्टी सेवन, एस एच जी क्या है? एस एच जी क्या है? सेल्फ हेल्प ग्रुप, स्वयं सहायता समूह, ठीक है, S H G self help group स्वयं सहायता समूह है, याद रखिएगा। अभी जो गांव-गांव में ग्रुप खोला है वो क्या है? S H G self help group, स्वयं सहायता समूह, सैतालीस का ए। आगे देखिए अड़तालीस, फोर्टी एट, निर्माण क्षेत्र यानी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर अर्थव्यवस्था के कौन सा क्षेत्र में शामिल होता है? द्वितीय सेक्टर में, सेकेंडरी सेक्टर में, ठीक है। निर्माण क्षेत्र मतलब मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, इंडस्ट्री सेक्टर, ठीक है, उद्योग क्षेत्र अर्थव्यवस्था के सेकेंडरी सेक्टर में शामिल होता है, द्वितीय क्षेत्र में, 48 का बी। आगे देखिए उनचास, एक सूचक जो किसी देश के मानव विकास को मापता है उसे कहते हैं H D I, human development index, ठीक है। एक सूचक जो किसी देश के मानव विकास को मापता है उसे ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स कहते हैं, एच डी आई। उनचास का डी, उनचास का सही उत्तर ऑप्शन डी। आगे देखिए अंतिम क्वेश्चन पचास, फिफ्टी नंबर क्वेश्चन को पढ़िए, लास्ट क्वेश्चन। प्रति व्यक्ति आय किस देश में अधिक है? चीन में। प्रति व्यक्ति आय चीन में अधिक है, चीन में। पचास का सी, पचास का सही उत्तर सी, प्रति व्यक्ति आय चीन में अधिक है।